बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय सत्रह, वन हमारी जीवन रेखा। इस पाठ के पिछले भाग में हम कहाँ गए थे? वन भ्रमण पर गए थे और हमने देखा था कि वनों में अनेक प्रकार के जीव जंतु और पेड़ पौधे पाए जाते हैं। इस भाग में हम समझेंगे कि वनों के अंदर पाए जाने वाले पेड़ पौधे और जीव जंतु किस तरह से एक दूसरे के ऊपर निर्भर रहते हैं। इसके अलावा हम वनोन्मूलन के दुष्प्रभाव और वनों के संरक्षण पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम ले लेते हैं हमारे दो प्रश्न जो पिछले वीडियो में मैंने आपको होमवर्क के लिए दिए थे। एक बार हम उनका सही उत्तर चेक कर लेते हैं। पहला प्रश्न था, वनों से कौन कौन से उत्पाद प्राप्त होते हैं? तो कौन कौन से उत्पाद प्राप्त होते हैं हमें वनों से? लकड़ी, गोंद, तेल, मसाले, जंतुओं का चारा और औषधीय पादप आदि किससे प्राप्त हो रहे हैं हमें? वनों से प्राप्त होते हैं। दूसरा प्रश्न था, वितान किसे कहते हैं? तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि जो ऊंचे वृक्षों की शाखाएं होती है ये कम ऊंचाई वाले वृक्षों पर छत के समान आवरण बना लेती है, जिसे ही क्या कहते हैं? वितान अथवा कैनोपी कहते हैं। तो बच्चों, ये हो गए दोनों प्रश्नों के उत्तर। अब बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो आज हम समझने वाले हैं वन में रहने वाले जो जीव जंतु और पेड़ पौधे हैं उनकी एक दूसरे पर निर्भरता। तो बच्चों, आप सभी जानते हैं कि जो हरे पेड़ पौधे होते हैं ये क्या करते हैं? प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं और सभी जो जीव जंतु हैं ये प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपने भोजन के लिए इन पौधों पर ही निर्भर रहते हैं, चाहे वो शाकाहारी जीव हो चाहे वो मांसाहारी जीव हो। यानी कि जो पेड़ पौधे हैं ये क्या कर रहे हैं? अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर रहे हैं। और जो वन में अन्य जीव हैं ये किस पर निर्भर है अपने पोषण के लिए? इन पौधों पर निर्भर होते हैं। तो बच्चों, जो जीव इन पादपों का भोजन करते हैं उन्हें अन्य जंतुओं के द्वारा भोजन के रूप में ग्रहण कर लिया जाता है और यह प्रक्रम चलता रहता है। यानी कि यदि हम समझें कि घास को कौन खा रहा है, कीट खा रहे हैं, तो कीटों को कौन खा जाएगा? मेंढक खा जाएंगे। और इस मेंढक को सर्प खाते हैं और सर्प को गरुड़ खाता है। तो एक चेन चलती रहती है, इसे हम क्या कहते हैं? खाद्य श्रृंखला या फूड चेन कहते हैं। जैसे कि क्या हो रहा है यहाँ पर, घास को कौन खा रहा है? कीट खा रहा है और इस कीट को मेंढक खा जाता है। मेंढक को आगे कौन खा जाएगा? सर्प खा जाएगा और इस सर्प को गरुड़ खा लेता है। तो इस तरह की बहुत सारी खाद्य श्रृंखलाएं वनों में चलती रहती है और ये खाद्य श्रृंखलाएं एक दूसरे से संबद्ध होती है, जिसे क्या कहते हैं? खाद्य जाल कहते हैं। ऐसा नहीं है कि एक खाद्य श्रृंखला के अंदर जो जीव है उसे कोई दूसरी खाद्य श्रृंखला वाला जीव नहीं खा सकता है। ये खाद्य श्रृंखलाएं आपस में संबंधित होती है, इसे हम खाद्य जाल कहते हैं। और यदि मान लीजिए किसी एक खाद्य श्रृंखला में कोई विघ्न पड़ता है तो अन्य खाद्य श्रृंखलाएं भी इससे प्रभावित होती है। उदाहरण के लिए यदि हम माने कि वन के किसी एक घटक जैसे कि वृक्ष को हमने अलग कर दिया है तो क्या होगा, इससे अन्य घटक भी प्रभावित होंगे, यानी कि सभी खाद्य श्रृंखलाएं इससे प्रभावित होगी। बच्चों, वनों की जो भूमि होती है इस पर मशरूम यानी या फिर अन्य सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जो क्या करते हैं, मृत जंतु और पादपों के अवशेषों को अपघटित करते हैं और किसका निर्माण करते हैं? ह्यूमस का निर्माण करते हैं। गहरे रंग के एक पदार्थ में इनको परिवर्तित कर देते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। और इस ह्यूमस में पोषक तत्वों की मात्रा बहुत अधिक होती है। चित्र के माध्यम से समझते हैं बच्चों, जो हरे पेड़ पौधे होते हैं ये क्या करते हैं? मृदा से जल और खनिज लवणों का अवशोषण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन का निर्माण करेंगे। और इस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रहण की जाती है और ऑक्सीजन गैस को बाहर निकाल दिया जाता है। और जब पेड़ पौधे और जीव जंतु मृत हो जाते हैं तो अपघटक क्या करते हैं? इनके जो पोषक तत्व हैं इन्हें वापस से मृदा में निर्मुक्त कर देते हैं और ये पोषक तत्व वापस से पौधों को उपलब्ध हो जाते हैं। तो इस तरह का एक चक्र वनों में चलता रहता है। बच्चों, पादपों और जंतुओं के मृत शरीर को ह्यूमस में परिवर्तित करने वाले जो जीव हैं वो क्या कहलाते हैं? अपघटक कहलाते हैं। तो ये ह्यूमस जो है इसके द्वारा मृत पादपों और जंतुओं के अंदर जो पोषक तत्व उपस्थित होते हैं मृदा में निर्मुक्त हो जाते हैं और ये पोषक तत्व पुनः सजीव पादपों के द्वारा ग्रहण कर लिए जाते हैं। तो इस तरह से ये प्रक्रम इसमें चलता रहता है। आगे बढ़ते हैं, आगे हम समझते हैं बच्चों कि जब वन में कोई जंतु मर जाता है तो क्या होगा? वह अन्य जीवों के द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है, जैसे कि गिद्ध, कौवे, गीदड़ और जो कीट मांसाहारी जीव हैं इनका भोजन वो बन जाता है। और क्या होगा? वनों के अंदर पोषक तत्वों का चक्र इस प्रकार से चलता रहता है। वन में कुछ भी व्यर्थ नहीं होता है, यानी कि यहाँ पर जो भी चीजें हैं वो सब कैसी होती है? जैव अपघटनीय होती है और वनों में कुछ भी व्यर्थ नहीं जाता है। बच्चों, वनों को हरे फेफड़े भी कहा जाता है क्योंकि ये क्या कर रहे हैं? ये वायु का शुद्धिकरण करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ये ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं और इस ऑक्सीजन का उपयोग अन्य सजीव श्वसन की प्रक्रिया में करते हैं। क्या करते हैं पेड़ पौधे? कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन गैस को मुक्त करते हैं। इस ऑक्सीजन गैस को जीव जंतुओं के द्वारा श्वसन की प्रक्रिया में काम में ले लिया जाता है। तो इस तरह से ये जो वन होते हैं ये वायुमंडल में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बीच में संतुलन को बनाए रखते हैं। इसके अलावा पेड़ पौधे क्या करते हैं? अपनी जड़ों के द्वारा जल को अवशोषित करते हैं और वाष्पोत्सर्जन के द्वारा जलवाष्प के रूप में इस जल को बाहर निकाल देते हैं। तो यह प्रक्रम क्या करता है? जल चक्र को नियमित करता है। ये जलवाष्प क्या करेगी? ऊपर जाकर संघनित हो जाएगी और वर्षा की बूंदों के रूप में वापस से जमीन पर आती है। बच्चों, जो वन भूमि होती है इसमें अनेक स्थानों पर जंतुओं के अपशिष्ट यानी कि लीद फैले रहते हैं, क्योंकि वन के अंदर क्या है? वन्य जीव जंतु चारों तरफ घूमते रहते हैं, तो अपने अपशिष्ट पदार्थ भी कहाँ गिराते हैं? वन की भूमि पर ही गिराते हैं। तो इन अपशिष्ट पदार्थों पर अनेक भृंग और लार्वा पनपते हैं और इसके अलावा इनमें नवोद्भिद भी अंकुरित होते हैं।
जब क्या करेंगे, ये जो वन्य जीव हैं ये हरे पेड़ पौधों को खाते हैं तो ये क्या करते हैं, फलों आदि को खाएंगे तो अपशिष्ट पदार्थों के द्वारा इनके बीज प्रकीर्णित हो जाते हैं। यानी कि जैसे ही ये जीव जंतु हरे पेड़ पौधों को, शाखाओं को या फलों को खा रहे हैं और ये कहीं दूर जाकर क्या कर रहे हैं, अपशिष्ट पदार्थ को निष्कासित कर रहे हैं, तो बीज वहां तक पहुंच जाता है। बीजों के प्रकीर्णन में भी ये जंतु अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा जंतुओं का जो क्षयमान गोबर होता है ये भी नवोद्भिदों को उगने के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है। ये पोषक तत्व पौधे की वृद्धि में सहायक होते हैं। तो इस प्रकार ये जो जीव जंतु हैं ये पादपों को वृद्धि करने में और इनके पुनर्जनन में सहायक होते हैं। ये क्या कर रहे हैं, एक और तो बीजों का प्रकीर्णन कर रहे हैं और इसके अलावा जो इनके अपशिष्ट पदार्थ हैं उनमें भी पोषक तत्वों की मात्रा अधिक है, तो ये भी पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक होती है। तो इस तरह से पौधों की वृद्धि और पुनर्जनन में जीव जंतु सहायक होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात कर रहे हैं कि ये जो वन होते हैं ये पादपों की अधिक किस्मों को आश्रय देकर जो शाकाहारी जीव जंतु हैं या मांसाहारी जीव जंतु हैं उनको पोषक पदार्थ अधिक मात्रा में उपलब्ध कराते हैं। यदि क्या होगा, पेड़ पौधे अधिक मात्रा में होंगे तो शाकाहारी जंतुओं को भोजन और आवास के लिए भी क्या होगी, अधिक उपलब्धता होगी। और यदि शाकाहारी जंतुओं की संख्या अधिक होगी तो क्या होगा, जो मांसाहारी जंतु हैं इन्हें भी भोजन की उपलब्धता अधिक होती है। और वनों में अपघटक क्या करेंगे, ये पोषक पदार्थ मृदा में निर्मुक्त करेंगे, यानी कि पोषक तत्वों की आपूर्ति को बनाए रखते हैं। तो इस तरह से ये जो सभी जीव जंतु हैं ये वनों के विकास में सहायक होते हैं। बच्चों, वनों के अंदर सघन वितान यानी कि कैनोपी पाई जाती है। हमने देखा था कि वनों के अंदर क्या है, बहुत सारे वृक्ष हैं जो क्या कर रहे हैं, सघन वितान का निर्माण यहाँ पर करते हैं, छतनुमा आवरण यहाँ पर बना लेते हैं। तो जो वर्षा की बूंदें होती है ये सीधे जमीन तक नहीं पहुँच पाती है, फुहारों के रूप में जमीन तक पहुंचती है और जल्दी से ये वन की भूमि में अवशोषित हो जाती है। यानी कि क्या हो रहा है यहाँ पर, कहीं भी जल का जमाव नहीं होता है। बच्चों चलिए आगे हम समझते हैं वनोन्मूलन के बारे में। क्या होता है वनोन्मूलन, कि जब हम वृक्षों की कटाई कर रहे हैं तो वन नष्ट हो रहे हैं, इसे क्या कहते हैं, वनोन्मूलन कहते हैं। यानी कि किसी भी प्राकृतिक अथवा मानव निर्मित कारणों से वनों का नष्ट होना क्या कहलाता है, वनोन्मूलन कहलाता है। और इस वनोन्मूलन के बहुत सारे दुष्प्रभाव होते हैं, जैसे कि यदि मान लीजिए हम वृक्षों की कटाई करेंगे तो क्या होगा, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ जाएगा। बच्चों हमें पता है कि वृक्ष क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रहण करते हैं और बदले में हमें प्राण वायु ऑक्सीजन देते हैं। तो आजकल की जो परिस्थितियां उसमें हम क्या करते हैं, वाहनों का प्रयोग अधिक करते हैं। इसके अलावा औद्योगिकरण बढ़ रहा है तो उद्योगों से निकलने वाला धुआं भी क्या करता है, वायुमंडल को प्रदूषित करता है। और यदि वन नष्ट हो जाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करने वाले वृक्ष नहीं बच पाएंगे और वायुमंडल के अंदर प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ जाएगा, जिससे क्या होगा, पृथ्वी के ताप में वृद्धि हो जाएगी। इसके अलावा यदि वन नहीं होंगे तो क्या होगा, जीवों को खाद और आश्रय भी नहीं मिलेगा। बच्चों बहुत सारे जीव जंतु क्या करते हैं, वृक्षों पर निवास करते हैं, इसके अलावा वनों में निवास करते हैं। और यदि हमने क्या कर दिया, वनों का उन्मूलन कर दिया तो इन जीवों का आवास समाप्त हो जाएगा और इनके अस्तित्व को खतरा उत्पन्न हो जाएगा। और यदि वृक्ष नष्ट हो जाएंगे तो हमें भोजन भी उपलब्ध नहीं हो पाएगा। इसके अलावा यदि मान लीजिए पेड़ नहीं होंगे तो क्या होगा, मृदा जल को बांध भी नहीं पाएगी, जिससे बाढ़ की संभावना बढ़ जाएगी। चारों ओर क्या होगा, जलमग्न क्षेत्र हो जाएंगे। अब ये जो वृक्ष होते हैं ये बाढ़ को किस प्रकार से रोकते हैं, वृक्ष क्या करते हैं, ये प्राकृतिक जल अवशोषक का कार्य करते हैं और जल को मृदा में अवस्रावित होने देते हैं, जिससे क्या होता है, भौम जल के स्तर में वृद्धि होती है। और यदि वृक्ष नहीं होंगे तो मृदा के द्वारा जल के अवस्रावण की दर कम हो जाएगी और क्या होगा, चारों ओर बाढ़ आ जाएगी, क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे। इसके अलावा बच्चों जो वन होते हैं ये बाढ़ों को नियंत्रित करने के अलावा नदियों में जल के प्रवाह को भी बनाए रखने में सहायक होते हैं, जिससे क्या होता है, हमें सतत जल की आपूर्ति होती रहती है। बच्चों यदि वृक्ष नहीं होंगे तो क्या होगा, वर्षा का जो जल है वो सीधे ही भूतल पर गिरेगा और इससे क्या होगा, आसपास के क्षेत्रों में ये भर सकता है, बाढ़ की संभावना बन सकती है। बच्चों जो तेज वर्षा होती है ये क्या करती है, मृदा की ऊपरी उपजाऊ परत को भी क्षति पहुंचाती है। यदि तेज बारिश आ रही है और वर्षा की बूंदें सीधे जमीन पर गिर रही है तो जो मिट्टी की ऊपरी परत है वो उसकी भी क्षति पहुंचती है, वो भी नष्ट हो जाती है। वृक्षों की जो जड़ें होती है क्या करती है बच्चों, मिट्टी को बांधे रखती है और मृदा अपरदन को रोकती है। जब मिट्टी बंधी हुई है तो वो जल के द्वारा या वायु के द्वारा बहती नहीं है, तो ये जो वृक्ष होते हैं मृदा अपरदन को भी रोकते हैं। इसके अलावा वृक्ष ध्वनि प्रदूषण को भी कम करते हैं क्योंकि ये शोर को अवशोषित कर लेते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि जो वृक्ष होते हैं या वन होते हैं कि हमारे लिए बहुत ही लाभकारी होते हैं और यदि इन वनों का उन्मूलन हो जाएगा तो हमारे लिए क्या होगा, एक बहुत ही बड़ा संकट उत्पन्न हो जाएगा। तो इसलिए इन वनों का संरक्षण करना आवश्यक है। अब इन वनों का संरक्षण हम किस प्रकार से कर सकते हैं उसको समझेंगे। तो बच्चों हम जानते हैं कि सड़कों, इमारतों आदि के निर्माण के लिए या फिर औद्योगिक विकास और लकड़ी की मांग के कारण क्या हो रहा है, वनों का निरंतर कटाव हो रहा है। इसके अलावा पशुओं के द्वारा अतिचारण से भी वन नष्ट हो रहे हैं। तो हमें क्या करना है, इन वनों का संरक्षण करना है क्योंकि वन क्या करते हैं, हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, हमारी मृदा की सुरक्षा करते हैं, जीव जंतुओं को आश्रय प्रदान करते हैं, हमारे लिए जल चक्र को नियमित करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे उत्पाद हमें प्रदान करते हैं जैसे कि औषधीय पादप, काष्ठ और अन्य उपयोगी पदार्थ। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, इन वनों का संरक्षण करना चाहिए। वनों के संरक्षण के लिए हमें व्यक्तिगत स्तर पर और सामाजिक स्तर पर प्रयास करने चाहिए। क्या कर सकते हैं बच्चों हम, हमें अधिक से अधिक वृक्षारोपण करना चाहिए और वनों की कटाई पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। तो इस तरह से हम वनों के उन्मूलन होने से रोक सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हमारा ये भाग कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जो भी बातें की है वो आपने अच्छे से समझी होगी और अपनी कॉपी में नोट भी कर ली होगी। तो बच्चों मिलेंगे हम अगले वीडियो में इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।